शिवरा बाघों से प्रभावित है। इसी दौरान बाघों ने खेत में बंधी हुई गाय पर हमला कर दिया और एक गाय को मार डाला। घटना शनिवार को पांडेगांव शिविर में रमेश धानजोड़े के खेत में एक जोड़ी बैल और एक गाय बंधा था। इसी बीच बाघ ने खेत में गाय पर हमला कर दिया। सुबह जब खेत में देखा तो गाय मृत पड़ी हुई थी। इस दौरान उन्होंने वन विभाग से शिकायत की। शनिवार को कोही बीट के वनपाल जीएस सहरे, पीएस चोपड़े टितरामारे शिवरा तलाशी के दौरान गोना रमेश धनजोड़े के खेत के पास एक खेत में मृत पाए गए। क्षेत्र में बाघ के पैरों के निशान होने से स्पष्ट हो गया कि बाघ क्षेत्र में घूम रहे थे। वन अधिकारियों ने अपराध की आगे की जांच के लिए पशु चिकित्सा अधिकारियों को बुलाया। इस घटना के कारण देवीदास चंदुरकर को पच्चीस हजार रुपए का नुकसान हुआ। सतीश चांदपुरकर, कैलाश धोटे, हेमराज चंफेकर, उमदेव मेश्राम, शामराव मेश्राम, अंबादास धनजोड़े आदि ने वन विभाग से किसानों को मुआवजा देने की मांग की है।